हरे krishna. आप सभी को इस दसवें दिन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज आज हम विभूति योग करेंगे। विभूति इस अध्याय को करने से पहले कुछ कल हमने क्या, कल बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय हमने करा था, है ना, परम गुह्य ज्ञान, भगवान का परम गुह्य ज्ञान। तो थोड़ा सा संक्षेप में जान लेते हैं इसमें भगवान ने क्या क्या हमसे क्या क्या कहा। पहला तो बोले ये जो ज्ञान है सबसे राजविद्या राजगुह्यम पवित्रम इदम उत्तमम प्रत्यक्षवागमम धर्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम। यानी ये जो ज्ञान है ये सभी विद्याओं का राजा है और इस अत्यंत गुह्यतमम ज्ञान है। सभी ज्ञानों में सबसे गुह्यतमम ज्ञान है। हमने कर्म योग पढ़ा, ध्यान योग पढ़ा, जहाँ पे वो गुह्य ज्ञान है, लेकिन ये सबसे गुह्यतमम ज्ञान है, है ना। तो आ, ये, आ, फिर बताते हैं ये सबसे पवित्र ज्ञान है और इस ये सारे ज्ञानों में से सबसे शुद्ध ज्ञान है और अव्यय शाश्वत ज्ञान है। भौतिक ज्ञान, जो भी ज्ञान हम भौतिक लेते हैं वो ज्ञान का तो एक अशाश्वत है, क्योंकि भगवान ने तो दुखालयम अशाश्वतम, ये पूरा जो भौतिक जगत ही जब दुखालयम अशाश्वतम है तो इसमें जो ज्ञान हम अर्जित करते हैं वो भी अशाश्वत है। तो और ये जो आध्यात्मिक ज्ञान जो भगवान दिए हैं गुह्यतमम ज्ञान जो नौवें अध्याय में, वो शाश्वत ज्ञान है, इसलिए अव्ययम। फिर भगवान अपना उसमें बता अपना स्वभाव बताते हैं और स्वयं के बारे में बताते हैं। जगत अव्यक्त मूर्तिना, भगवान इस जगत में रह के भी अचिंत्य भेदा भेद है, उनका तत्व निकल के आता है। इसके बाद फिर भगवान भक्तों के कुछ लक्षणों के बारे में बताते हैं कि भक्त उनके किस तरह उनको स्मरण करते हैं। सततम कीर्तयन्तु माम यतयन्तश्च दृढ़व्रता, है ना। तो सततम भगवान का कीर्तन करते हैं, उनका दृढ़ रूप से प्रयासरत प्रयासरत रहते हैं भक्ति में। और इसके बाद फिर भगवान ये भी बताते हैं कि उनको पाना कितना सरल है, सिर्फ एक प्रसादम ग्रहण भोग अर्पित करके। और भोग में भी वो क्या कहते हैं, पत्र पुष्प, सिर्फ पत्र पुष्प और फल या फिर जल, ये चार चीज मुझे दे दीजिए। और दे देना भी कैसे है, भक्ति पूर्वक, प्रेम पूर्वक। दो बार वो पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तद हम भक्त्या प्रेतम अश्नामी प्रतात्मना। यानी दो बार उन्होंने इस श्लोक में दो बार उन्होंने भक्ति शब्द को बोला। तो यानी जो भी हम अर्पित करते हैं, कोई बहुत बड़ी चीजें भगवान को नहीं चाहिए, भगवान को हम दे ही क्या सकते हैं, है ना, भगवान को तो हम कुछ दे नहीं सकते। तो भगवान जो ये कह रहे हैं कि जो भी मुझे आप भोग अर्पित करते हो कि केवल भक्तिपूर्ण और शुद्धता से मुझे वो भोग अर्पित करो। इसके बाद फिर भगवान भगवान बताते हैं यत करोषि यत अश्नासि यत जुहोषि तदाशि, यत जो भी करते हो, जो भी खाते हो, जो भी तप करते हो, जो भी दान देते हो, सारे सारे मुझे अर्पित करते हुए करो। तो हमारे कर्तव्य के बारे में वो बताते हैं कि हमें कर्तव्य कैसे करना है, कि भगवान को मुख्य केंद्र में रह करके सारे कर्तव्य करने हैं। ये इसका मतलब ये नहीं कि हम जो भी कार्य कर रहे हैं, हम अपने पठन में कार्य में हैं या आ, कोई कार्यालय के कार्य में है तो भगवान को वहीं पे स्मरण करने लग जाएं, ऐसा नहीं कह रहे भगवान। भगवान ये कहना चाह रहे हैं कि केंद्र में, भगवान को केंद्र में रख करके सारा कार्य करें। इसके बाद फिर भगवान बताते हैं कि उन भक्तों का क्या होता है जिनसे अनजाने में कोई, क्योंकि दो तरह के कार्य होते हैं, पहला बद्ध कार्य और दूसरा स्वाभाविक कार्य। तो बद्ध कार्य का क्या अर्थ हुआ कि मनुष्य जो भक्त होते हैं वो दो तरह के कार्य करते हैं। एक तो स्वभाव, स्वभाव उनका क्या है, भगवान का दास, तो दास स्वरूप में आध्यात्मिक कार्य करते हैं, भगवान की सेवा करते हैं। दूसरा कार्य क्या, बद्ध कार्य। बद्ध क्या क्या होता है, जीवन, अपना जीवन उपार्जन के लिए जो नित्य कार्य करने होते हैं वो बद्ध कार्य हुआ। तो बद्ध कार्य करते वक्त कभी ऐसा अनजाने में कुछ गलतियां हो जाती हैं, तो उसके लिए भगवान कह रहे हैं उससे साधु ही समय समझना चाहिए। अपि चेत सुदुराचारु भजते माम अनन्य भाग साधुरेव समन्ते मंतव्य समय व्यवस्थितो ही सा। तो आ, ऐसे आ, जो जिनसे इस तरह का अपराध, जघन्य से जघन्य अपराध भी हो जाता है, वो उसे अगले श्लोक में बताते हैं कि वो उसे धर्मात्मा समझो और ये ऐलान कर दो वो धर्मात्मा है, उसका कभी सर्वनाश नहीं होगा। और अंत में भगवान को स्वयं को पाने की भक्ति की विधि बताते हैं, जो भगवत गीता का सार है और पूरे गीता में दो बार आता है। मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्करो मामेवेशासि युक्त्वेवं आत्मानं मत्परायणम। और यही श्लोक अठारह अठारहवें अध्याय के पैंसठवें में आएगा। तो इस तरह वो अपने परम गुह्य ज्ञान का समापन करते हैं। और ये जो आज के अध्याय है विभूति योग, विभूति का क्या अर्थ हुआ? विभूति का मतलब होगा ऐश्वर्य। ऐश्वर्य, यहाँ पे इस अध्याय में भगवान अपने ऐश्वर्य के बारे में बताएंगे। तो भगवान का ऐश्वर्य क्या हम एक अध्याय में समाप्त कर सकते हैं? तो नहीं। तो ये भगवान इस अध्याय में ऐश्वर्य के बारे में, ऐश्वर्य से सिर्फ एक समाकलन, समाकलन जिसको बोलते हैं, जिसके एक एग्जाम्पल कि अगर इस भौतिक, क्योंकि भगवान तो आध्यात्मिक हैं और उनके ऐश्वर्य अनंत हैं, सारे वेद को लिखने जाएं, सारे गीता को लिखने जाएं तो सारा वेद कम पड़ जाएगा भगवान अगर अपना ऐश्वर्य बताने लग जाए। परंतु यहाँ पर ये उन कुछ चुनिंदा ऐश्वर्यों, कुछ अस्सी ऐश्वर्य के बारे में वर्णन करते हैं जिसके माध्यम से हम उनको भौतिक जगत में उनको उनको भौतिक जगत में उनको फील कर सकते। तो वो एक अंश मात्र देते हैं, एक एग्जाम्पल दे, देते हैं कि किस तरह आप मुझे आ, क्योंकि हमारी तो इतना नेत्र, हम तो हमारी आ, जो इंद्रियां हैं वो तो अपूर्ण है, तो भगवान को तो हमारी देखने की शक्ति नहीं है। तो भगवान इसका भी सॉल्यूशन इस अध्याय में बहुत अच्छे से देते हैं जब arjun उनसे पूछते हैं ऐश्वर्य के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं, पहला पहला श्लोक करते हैं। मेरी आवाज पूरी आ रही है ना आज, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? पहला, श्री भगवान उवाच। अभी आपको इतना ज्ञात हुआ होगा कि यहाँ ये श्लोक, ये अध्याय भी श्री भगवान उवाच से शुरू हो रहा है, यानी ये अध्याय भी कितना महत्वपूर्ण होने वाला है। और भगवान यहाँ बता रहे हैं, भूय एव भूय एव महाबाहो शृणु मे परमं वचः येत अहम प्रियमानाय वक्ष्यामि हित कामया। श्री भगवान ने कहा, हे महा महाबाहु arjun, और आगे सुनो, चूंकि तुम मेरे प्रिय सखा हो, अतः मैं तुम्हारे लाभ के लिए ऐसा ज्ञान प्रदान करूंगा जो अभी तक मेरे द्वारा बताए गए ज्ञान से श्रेष्ठ होगा, ज्ञान से श्रेष्ठ होगा। तो krishna यहाँ पर अपने ऐश्वर्यों का वर्णन करेंगे और ऐश्वर्यों का वर्ण वर्णन करके, और यहाँ पे फिर वही बात जो कल भी मैंने बताया था आपको कि भगवान arjun को ही क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अभी तक यहाँ, क्योंकि क्योंकि चौथे अध्याय में भी भगवान ने अपने इस ज्ञान की एलिजिबिलिटी के बारे में बताया, योग्यता के बारे में बताया। कल भी भगवान ने बताया कि कौन योग्य है भगवान के ज्ञान के लिए, वो जिस जो अनुसूय है, जो भगवान से ईर्ष्या और द्वेष नहीं करता। और चौथे में क्या arjun को बोलते हैं, भक्ति भक्ति भक्त असो में सखा चेती, यानी तुम मेरे भक्त हो और सखा हो। तो भगवान का ज्ञान प्राप्त करने के लिए अनुसूय होना, यानी उनसे द्वेष और ईर्ष्या नहीं करना है। तो यहाँ दोबारा उनको बता रहे हैं कि और ये ऐश्वर्य के बारे में अभी बताएंगे।
दूसरा पढ़ते हैं, न मे विदु सुर्गाणाम प्रभवम न महर्षियः अहम दिहि देवानाम महर्षीणाम च सर्वशः। न तो देवतागण मेरी उत्पत्ति या ऐश्वर्य को जानते हैं और न महर्षिगण ही जानते हैं, क्योंकि मैं सभी प्रकार से देवताओं और महर्षियों का भी कारण स्वरूप हूँ, यानी उद्गम हूँ। जो मुझे अजन्मा, अनादि, समस्त लोगों के स्वामी के रूप में जानता है, मनुष्यों में केवल वही मोहरहित और समस्त पापों से मुक्त हो सकता है। तो यहाँ भगवान ये बता रहे हैं कि बड़े बड़े देवता भी, न तो देवतागण मेरी उत्पत्ति या ऐश्वर्य को जानते हैं और ना ही महर्षिगण ही जानते हैं, क्योंकि मैं सभी प्रकार से देवताओं और महर्षियों का कारण स्वरूप यानी उद्गम हूँ। तो इसको कुछ उदाहरण से भी समझने की कोशिश करेंगे क्या बता रहे हैं भगवान। यहाँ बता रहे हैं कि चूंकि भगवान देवता और ऋषिगण की पहल, पहले तो वो ये बता रहे हैं कि न में विदु सुरगाणा प्रभु न महर्षि है, और उस पहले तो वो खुद ही प्रश्न दिए हैं पहले इसमें, और दूसरे लाइन में वो खुद ही इनका उत्तर भी दे रहे हैं कि क्यों महर्षि और देवता नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो उनका उद्गम भी वही है। अब इसके उदाहरण से हम समझने की कोशिश करते हैं, इसके उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। अब जैसे आ, हमारे पिता हैं, अगर पुत्र अपने पिता के पास जाके बोलता है, पुत्र तो पिता से, पिता का ही उद्गम है, तो पुत्र जो है पिता के से जाकर के ये बोलता है कि अगर पिता के बारे में जानना है तो तीन तरीके हो सकते हैं। एक पहला कि पिता उस उन्हें खुद बताए स्वयं के बारे में, दूसरा उनकी माता उनको खुद बताए, और तीसरा कि उनके जो मित्र हैं या सगे संबंधी हैं वो पुत्र को बताएं। तो यहाँ पे हम इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर पिता पुत्र को खुद बता रहा है, यानी भगवान अपने भक्त को खुद बता रहे हैं। दूसरा, माता अगर पुत्र को समझाती हैं तो माता का यहाँ स्वरूप हम वेदों के रूप में दे सकते हैं, हम वेदों से भगवान को समझ सकते हैं। और तीसरा, सगे संबंधी, जो पिता के सगे संबंधी है वो भी पुत्र को समझा सकते हैं। तो ये पिता का जो यहाँ है उदाहरण, वो हम कह सकते हैं आध्यात्मिक, अध्यात्म का ज्ञान कौन दे सकता है? भगवान के पार्षद गुरुजन। तो इसीलिए यहाँ प्रमाणिक गुरुओं का महत्वपूर्ण भूमिका आ जाती है। तो तीन तरीके से हम जान सकते हैं भगवान को, भगवान स्वयं हमें बताएं या फिर आ, उनके शास्त्रों द्वारा, और तीसरा उनके पार्षदों द्वारा, उनके गुरुओं द्वारा, भगवान के भक्तों द्वारा।
अब इस श्लोक में भगवान हमें बताएंगे किस तरह ये सृष्टि का रचना हुआ, निर्माण हुआ। सप्त ऋषिगण तथा उनसे सप्त ऋषिगण तथा उनसे भी पूर्व चार अन्य महर्षि एवं सारे मनु यानी मानव जाति के पूर्वज सब मेरे मन से उत्पन्न हैं और विभिन्न लोकों में नि-, में निवास करने वाले सारे जीव उनसे अवतरित होते हैं। देखिए, तो असंख्य ब्रह्मांड है। भगवान कारणोदकशायी विष्णु से असंख्य उनके रोमकूप से जितने, जितना वो सांस लेते हैं, असंख्य ब्रह्मांड है। और असंख्य ब्रह्मांड में असंख्य लोक हैं, असंख्य लोक में असंख्य योनियां हैं। लेकिन यहाँ भगवान ये बता रहे हैं कि ये जो मानव जाति का उत्पत्ति कहाँ से हुआ। तो पहले तो उनके चार पुत्र आए ब्रह्मा जी के, और इसके बाद सात ऋषिगण आए। सनक, उनके चार पुत्रों का नाम है सनक सनंद, यहाँ पे लिखा है, देख सकते हैं आप, सनक सनंद, सनातन और सनत कुमार। और फिर ऋषिगण कौन से हुए? वशिष्ठ, कश्यप, अत्रि, जो हम अपने गोत्रों के माध्यम से जानते हैं। वशिष्ठ, कश्यप, अत्रि, जमादग्नि, गौतम, विश्व, विश्वामित्र और, और भारद्वाज। तो ये कई लोग कहते हैं कि हमारी उत्पत्ति बंदरों से हुई है, तो यहाँ पे भगवान स्वयं कह रहे हैं कि हमारे जो उत्पत्ति है वो ऋषिगण से हुई है, है ना। तो हमारी जो उत्पत्ति है, हम किन से आए हैं? ऋषिगण से आए हैं। एताम विभूति एताम विभूति योगम च म-, च मम यो वेति तत्वतः सो अविकल्पेन योगेन युज्यते नात्र संशयम्। जो मेरे इस ऐश्वर्य तथा योग से पूर्णतया आश्वस्त है वह मेरी अनन्य भक्ति में तत्पर होता है, इनमें तनिक भी संदेह नहीं है। तो यहाँ कह रहे हैं जो मेरे इस ऐश्वर्य तथा योग से पूर्णतया आश्वस्त है वह मेरी अनन्य भक्ति में तत्पर होता है, इनमें तनिक भी संदेह नहीं है। तो भगवान के ऐश्वर्य को जानने का क्या लाभ होगा? भगवान के ऐश्वर्य को जानने का लाभ ये होगा कि हमें भगवत ज्ञान का ज्ञान होगा, भगवत ज्ञान होगा। दूसरा, भगवत ज्ञान जानने से क्या होगा? अब तक तो हम ये जानते हैं, अब तक तो हम, जब तक हम भगवान को नहीं जानते, अगर कोई हमसे पूछे कि भगवान कौन है, तो हम क्या बोलेंगे? भगवान बहुत महान है। कितने महान है? तो ये हमें इन ऐश्वर्यों के द्वारा पता चलेगा। जो भगवान ये ऐश्वर्य, क्योंकि हम तो इतने आध्यात्मिक अभी हुए नहीं, हमारी भक्ति इतनी प्रगति हुई नहीं, तो हम भगवान को अध्यात्म द्वारा नहीं देख पाएंगे। तो हमको इन विभूतियों के द्वारा, इन ऐश्वर्यों के द्वारा भगवान को देखना पड़ेगा। और इसीलिए ये भगवान यहाँ पे बता रहे हैं कि इन ऐश्वर्यों को जानने से हमें भगवत ज्ञान की प्राप्ति होगी और भगवान कितने महान है उसका ज्ञात होगा।
अब ये जो चार श्लोक हैं, दस का आठवां श्लोक, दस का नौवां श्लोक, दसवां और ग्यारहवां, ये चतुर्श्लोकी गीता कहते हैं। चतुर्श्लोकी गीता का अर्थ ये हुआ, ये जो पूरे गीता के ये सार है ये, है ना। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ध्यान से सुनिएगा ये चार श्लोक बहुत महत्वपूर्ण श्लोक हैं। अहम सर्वस्व प्रभवो मत सर्वं प्रवर्तते इति मता भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। मैं समस्त आध्यात्मिक तथा भौतिक जगतों का कारण हूँ, प्रत्येक वस्तु मुझ ही से उद्भूत है। देखिए एक एक लाइन को अच्छे से पढ़िए। मैं समस्त आध्यात्मिक तथा भौतिक जगतों का कारण हूँ, प्रत्येक वस्तु मुझ ही से उद्भूत है। जो बुद्धिमान ये भली भांति जानते हैं वे मेरे मेरी प्रेमा भक्ति में लगते हैं तथा हृदय से पूरी तरह मेरी पूजा में तत्पर होते हैं। तो इन चार जो श्लोक हैं इसमें तीन मुख्य चीजें आएंगी। पहला, krishna स्वयं के बारे में बताएंगे, जो इस श्लोक में बताएंगे krishna कौन है, उनका स्वभाव कैसा है। फिर दूसरा में आएगा krishna भक्त krishna के लिए क्या करते हैं, आगे वाले श्लोक में देखेंगे। और इसके बाद फिर भग, krishna भग, भक्तों के लिए क्या करते हैं, तो यहाँ पे ये तीन चार श्लोक में बताएंगे। तो पहले दूसरे अध्याय में भी हम मैंने बताया था कि पूरे गीता में जिनका नाम है उनके नाम से वाचा आता है। संजय वाचा तो संजय जिनका नाम है तो संजय वाचा, धृतराष्ट्र जिनका वो नाम है तो धृतराष्ट्र वाचा, arjun नाम है arjun वाचा। लेकिन कभी पूरे गीता में krishna वाचा नहीं आया। तो krishna को भगवान बोलते हैं। तो भगवान यहाँ अपने स्वयं भगवान अपने आप को बोल रहे हैं अहम सर्वस्व प्रभु, यानी मैं सारे वस्तु जो है मुझसे ही उद्भूत होती हैं। तो मैं सही सभी का, पिछले बार का, कल भी हमने पढ़ा था, पितामह से जगतो माता धाता पितामह। और कई वेदों ने भगवान दूसरे श्लोक दूसरे अध्याय में पढ़ा था कि भगवान, भगवान का अर्थ ये हो, होता है कि इसको भग धातु से बना हुआ है और जो ऐश्वर्य से पूर्ण है। कौन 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 से ऐश्वर्य हैं, तो इनके पराशर मुनि ने पराशर मुनि ने भगवान का बहुत अच्छा डेफिनेशन दिया कि भगवान का अर्थ है वो जो छह ऐश्वर्यों से युक्त है। वो क्या ऐश्वर्य हैं, अगर किसी को बताना है वो बता सकते हैं, चैट में डाल सकते हैं या हैंड रेज कर सकते हैं कोई अगर बताना चाहे। हरे krishna, कोई अगर बताना चाहे छह ऐश्वर्य भगवान के कौन है। दूसरे में हमने पढ़ा था, फिर मैंने छठे में भी बताया था।
ओके, छह ऐश्वर्य हैं भगवान के। धन, अन, अन, असीमित धन, असीमित बल, है ना, असीमित ज्ञान, असीमित सौंदर्य, असीमित यश। हम आज भी इतने साल हो गए, पांच हजार वर्ष के बाद भी भगवान की यश का गुणगान कर रहे हैं। असीमित यश, असीम वैराग्य, ये जो छह चीजें हैं ये असीमित हैं भगवान में। तो और कई भगवान को और भी कई वेदों में इस तरह बताया गया है, जैसे नारायण उपनिषद उसमें बताया गया है ब्राह्मण मनियो देवकी पुत्र, यानी देवकी पुत्र krishna ही भगवान हैं, ठीक है। और फिर बताते हैं महाउपनिषद में भी बताते हैं कि सृष्टि के आरंभ में सिर्फ नारायण थे, न ही ब्रह्मा ब्रह्मा थे, न शिव था, न अग्नि था, न शिव, न ही वायु थे, कुछ भी चीज नहीं। तो और ये ज्ञान जो हम किन से ले सकते हैं? प्रमाणिक गुरुओं से ले सकते हैं। तो यहाँ पे भगवान ये सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं ही सभी जीव का और सारी वस्तु मुझसे ही उद्भूत है। अब अगले श्लोक में भगवान जो है वो भक्त के लक्षणों के वर्णन करेंगे और भक्त krishna के लिए क्या करते हैं वो बताएंगे। मच्चित्ता मद्गत प्राणाम बोधयन्त परस्पर कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च। मेरे शुद्ध भक्तों के विचार मुझ में वास करते हैं, अपना जीवन मेरी सेवा में अर्पित करते रह, अर्पित रहते हैं और वे एक दूसरे को ज्ञान प्रदान करते तथा मेरे विषय में बातें करते हुए परम संतोष तथा आनंद का अनुभव करते हैं। कल भी हमने ये चीज पढ़ा था, भगवान ने लक्षण बताए थे, सततम कीर्तयन्तु माम यतयन्तश्च दृढ़व्रता। आज भगवान फिर भक्त के लक्षण बता रहे हैं। भक्त क्या होते हैं? मत चित्ता। एक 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 शब्द ध्यान से सुनिएगा। इसमें मत चित्ता का क्या अर्थ है? मत चित्ता का अर्थ है जिन्हें जिन्होंने अपना मन भगवान में चित्त अपना लगा रखा है। और कैसे लगाया है? सततम कीर्तन से लगाया है। सततम वो कीर्तन करते हैं तो उनका मन लगता है मत चित्ता। मदगत प्राणाम, मदगत प्राणाम जिन्हों जिन्होंने अपना भक्त ने जिन्होंने अपना जीवन सारा जीवन समर्पित कर दिया। prabhupada जी ने अपना संपूर्ण जीवन सत्तर साल की उम्र में वो इस संस्था का संगठन किया अमेरिका में। उन्होंने पूर्ण जीवन इस इस पूरे krishna भावना मृत के लिए अपना अर्पित कर दिया। और जब उनकी उनका स्वास्थ्य बिल्कुल वो इस स्वास्थ्य में थे कि घर से निकलना मुश्किल था, वो उस स्वास्थ्य में, इतनी खराब स्वास्थ्य में भी वो अमेरिका के दो बार हार्ट अटैक आया, है ना, और उनके पास सिर्फ चालीस रुपए थे उस समय। तो ये पूरा जीवन उन्होंने krishna भावना मृत का प्रचार के लिए, प्रचार प्रसार के लिए समर्पित किया। बोधयंत परस्पर, बोधयंत परस्पर का क्या मतलब है, इस वीडियो के बाद हम आपको थोड़ा सा एक संदेश मिलेगा। बोधयंत परस्पर कि एक भक्त जो है कभी भौतिक संसारिक बातों में अपने समय को बर्बाद नहीं करता, जब वो सिर्फ भक्तों के बीच भगवान के ज्ञान का आदान प्रदान करता है। बोधयंत परस्पर, ठीक है। कथयंतश्च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च, और ऐसे करते करते तुष्यन्ति च रमन्ति च, आप आपस में भगवान की बातें करते करते वो तुष्यन्ति च रमन्ति च हो जाता है, यानी उसके आनंद का अनुभव करता है, है ना। तो ये एक मिनट का वीडियो है, देख लीजिए।
जी, तो ये है तुष्यंती च रमंती च, ये आनंद का अनुभव कर रहे हैं जब बोधयंत परस्पर, जब उन्होंने कुछ आ, आ, अपना कथा सुनाया होगा आप, और इसके बाद सततम कीर्तयंतो माम, फिर कीर्तन किया उन्होंने, और ये है तुष्यंती च रमंती च। तो ये भक्त और भक्त के लक्षण भगवान बताते हैं। हाँ, अब अब यहाँ पे krishna भगवान जो है, अभी तक तो उन्होंने दो चीजें बताई। पहला क्या, अपना खुद का स्वभाव बताया कि मैं कौन हूँ, अहम सर्वस्व प्रभवो मत्त सर्वम प्रवर्तते इति मता भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। मैं सारे ये चार श्लोक बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण श्लोक हैं। पहला श्लोक भगवान ने बताया कि मैं सभी वस्तुओं का उद्गम मेरे से ही होता है। दूसरा बताया भक्तों के लक्षण आ, आ, क्या है, वो आ, सततम मेरा कीर्तन करते हैं, बोधयंता परस्पर मेरा चिंतन करते हैं, सदैव मेरा चिंतन करते हैं, और उस चिंतन में आ, इसके बाद मेरा आ, मेरी मेरे विषय में चर्चा करते हैं, ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं, और तुष्यंती च रमंती च, और उसी में आनंद का अनुभव करते हैं। इसके बाद इस श्लोक में भगवान बता रहे हैं कि भगवान भक्तों के लिए क्या करते हैं। ते तेषां सतत युक्तानां भजता प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धि योगम तम येन माम उपयान्ति ते। तो भगवान बुद्धि देते हैं, बुद्धि योगम तम येन माम उपयान्ति ते। जो प्रेम पूर्वक मेरी सेवा करने में निरंतर लगे रहते हैं उन्हें मैं ज्ञान प्रदान करता हूँ, जिसके द्वारा वह मुझ तक आ सकते हैं। <clears throat> तो ये चित्र में देख सकते हैं एक छोटा पांच साल का बच्चा, पांच साल का ये बच्चा जो है ये ध्रुव महाराज है। तो इनका छोटा सा कथा बताता हूँ आपको, तो उससे ये बुद्धि, भगवान किस तरह बुद्धि प्रदान करते हैं अपने भक्तों का, उस उसका आपको थोड़ा सा एक उदाहरण समझ आएगा। तो प्रहलाद जो ध्रुव महाराज होते हैं वो अपने सौतेली अपने सौतेली माँ से काफी क्रुद्ध हो जाते हैं जब उनकी सौतेली माँ उनकी बेइज्जती करती है अपने पिता, उनके पिता के सामने, और उनके पिता कुछ नहीं बोलते हैं, राजा रहते हैं उनके पिता कुछ नहीं बोलते हैं। आ, तो ध्रुव महाराज पांच साल के जो बालक हैं वो अपने स्वयं की माता के पास जाकर के याचना करते हैं कि पिता ने मुझे इतना बोला है, अब मैं पिता से भी बड़ा राजा बन के दिखाऊंगा, माँ माँ आप बताओ ये कैसे कर सकता हूँ। तो माँ ने भी बोला कि, माँ ने भी मजाक में इस चीज को लिया, बोला वो मैं तो नहीं कर सकती, वो भगवान ही कर सकते हैं। तो ध्रुव महाराज बोलते हैं फिर भगवान मुझे कहाँ मिलेंगे। तो जैसे आ, होते हैं ना कभी कभी कि अपने बच्चे को हटाने के लिए हम कुछ भी बोल देते हैं, तो उनकी माँ ने बोला बच्चा भगवान जंगल में मिलेंगे।
तो ध्रुव महाराज जंगल चले जाते हैं, ठीक है, जंगल चले जाते हैं, वहाँ काफी जंगली जानवर हो, हो, रहते हैं। तो जब जंगल जाते हैं तो भगवान के तलाश में वो हर जानवर के पीछे भागते रहते हैं, हर जानवर के पीछे भागते हैं, क्या ये भगवान है, क्या ये भगवान है। जानवर को भगवान समझ करके सभी जानवरों के पीछे भागते हैं, जंगली जानवरों के पीछे। और भगवान अपना इस निष्ठा को देख करके प्रसन्न हो जाते हैं और वो नारद मुनि को भेजते हैं। और नारद मुनि फिर इनको ज्ञात इनको ज्ञान देते हैं कि अपने आप तपस्या कीजिए भगवान का, और भगवान फिर आपको आपका दर्शन जरूर भगवान देंगे। फिर वो एक ओम नमः भगवते वासुदेवाय जो मंत्र है, जो भगवान को नमस्कार है, वो उच्चारण करते हैं और उनकी भक्ति से इतने खुश होकर के भगवान चतुर्भुज रूप में ध्रुव महाराज को दर्शन देते हैं। और जब भगवान दर्शन देते हैं ध्रुव महाराज को, तो वो समय उन वो पल जो था वो ध्रुव महाराज का आध्यात्मिक पल था। और उस समय वो भगवान को बोलते हैं कि मैं कांच की तलाश में था और मुझे हीरा मिल गया। तो ये जो बुद्धि है, और भगवान उनको आज भी हमने सुना होगा, वो फिर उनको राज्य भी देते हैं और उनको अलग प्लेनेट भी दिए हैं। आपने ध्रुव तारा का नाम सुना होगा, तो ध्रुव में जो तारा है वो ध्रुव महाराज का ही। तो ध्रुव जो है वो भगवान को इसी तरह भक्ति में भगवान किस तरह उनकी बुद्धि को दृढ़ करते हैं, वो यहाँ उसी तरह का बुद्धि देते हैं। जो पिछले बार, पिछले कल भी हमने बताया था, सततम कीर्तयंतो माम यतयंतश्च दृढ़ व्रता, यानी भक्त मेरा सततम कीर्तन करता है और भक्ति में प्रयासरत रहता है, दृढ़ दृढ़ता से प्रयासरत रहता है। तो ये जो प्रयासरत है वो प्रयार प्रयासरत की बुद्धि कौन देते हैं? वो भगवान देते हैं। तो ये बुद्धि यहाँ पे बता रहे हैं, तेषाम सतत युक्ता नाम भजता प्रीतिपूर्वकम। प्रीति भजता प्रीतिपूर्वकम कौन? प्रीतिपूर्वकम मत, भजता मतलब भगवान की सेवा, भजता मतलब पूज, पूजना। भगवान के लिए कभी पूजना शब्द का यूज नहीं होता, वर्शिप नहीं यूज होता है, भजताम यूज होता है, यानी भगवत भक्ति सेवा, है ना। और किस तरह करना है? प्रीतिपूर्वकम, जो मेरी प्रीति द्वारा करता है, प्रीतिपूर्वकम करता है, उस उनको मैं ददामी बुद्धि योगम, उसको बुद्धि देता हूँ। जैसे ध्रुव महाराज को उन्होंने बुद्धि दिया और उनको जो धन चाहिए था, अपने पिता से बड़ा राज्य चाहिए था, वो छोड़ करके वो भगवान में आसक्त हो गए। ये बुद्धि दिया भगवान ने। अब भगवान अब आगे यहाँ बता रहे हैं, ये भी भगवान कर रहे हैं। अब क्या दे रहे हैं, ये उनके लिए जिनके पास थोड़ा ज्ञान का अगर कमी हो जाता है तो उसके लिए भी भगवान बोल रहे हैं, तेषाम अनुकंपार्थम अहम अज्ञान जन तमः नाश आत्म भावस्थो ज्ञान दीपेन भास्वता। मैं उन पर विशेष कृपा करने के हेतु उनके हृदयों में वास करते हुए ज्ञान का प्रकाशमान दीपक के द्वारा अज्ञान जन्य अंधकार को दूर करता हूं। तो अज्ञ तो यहाँ पे अज्ञान का जो अज्ञान का भगवान जो अज्ञान का उनके हृदय में भगवान वास करते हैं और उनके जो अज्ञान है उसको जो मल, जो हमारा धूल जम जगह जम जाता है हृदय में, हम इतने करोड़ों करोड़ों वर्ष से भौतिक आसक्ति में फंसे हैं और जन्म मृत्यु जरा, जरा व्याधि के चक्कर में हम हमेशा फंसे हुए हैं। क्यों फंसे हुए हैं? क्योंकि हमारे हृदय में धूल जम गया है। भगवान उस धूल को हटाते हैं, उस दर्पण में जो धूल, हृदय में जो धूल जमता है उस धूल को हटाते हैं, है ना। और जब धूल हट जाता है तो हम भगवान के प्रति शुद्ध प्रेम हो जाते, भगवान का प्रेम, शुद्ध प्रेम को प्राप्त होते हैं। जैसे चैतन्य महाप्रभु थे, उन्होंने आठ श्लोक दिए थे शिक्षाष्टकम में, उसमें उन्होंने बहुत अच्छा प्रथम श्लोक दिया था, जहां पे वो तो दर्पण को है, धूल को है, वो दर्पण में किस तरह करने से क्या प्राप्ति होता है, बहुत अच्छा बताया उन्होंने। चेतो दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापनम श्रेयः कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधि वर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतास्वादनम सर्व आत्मना सपनम परम विजयते श्री krishna संकीर्तनम। यानी चेतो दर्पण मार्जनम, ये जो हमारा धूल जो हमारा हृदय रूपी चित्त में जमा हो गया है, वो किस तरह और ये कैसे होगा? सततम ये कीर्तन करने से होगा। कीर्तन क्या, क्या, क्या अर्थ हुआ? हरे krishna हरे krishna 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 Hare Hare, Hare राम हरे राम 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 हरे हरे। तो ये आप माला जो आ, हमारा पहला रिकमेंडेशन है कि माला जो है वो माला जरूर कीजिए। ये माला क्या होगा, ये आपके चित्त के जो मार्जन है, दर्पण में जो चित्त मार्जन में धूल जम गया है, वो धीरे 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 आपने माला बढ़ाएंगे, धीरे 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 वो जो मार्जिन है, वो जो चित्त में धूल जमा है, वो वो धीरे धीरे जाता रहेगा और वो स्वतः ही आपको ये इसकी अनुभूति होगी। <clears throat> अब ये चार श्लोक भगवान के सुनने के बाद पहली बार इस बार भगवान, इस बार arjun जो है भगवान को ब्रह्म के रूप में, भगवान के रूप में उनको अपनाते हैं, बोलते हैं परम ब्रह्म परम धाम परमम पवित्रम परमम भवान पुरुषम शाश्वतम दिव्यम आदि देवमजम विभुम। फिर एक और है, आहुस्त्वा मृष्य सर्वे देव देव ऋषि नारद तथा असीतो देवल व्यासा स्वयं च एव ब्रवीषि में। arjun ने कहा आप परम भगवान, परम धाम, परम, परम पवित्र, परम सत्य हैं। अब तक तो भगवान स्वयं बता रहे थे कि अहम सर्वस्व प्रभु में सभी जी, अब भग-, अब भगवान का भक्त arjun स्वयं मान रहा है कि भगवान जो है आप परम हैं, आप ही भगवान हैं, आप नित्य दिव्य आदि पुरुष अजन्मा तथा महानतम है। तो हमारे मन में कई लोगों के जो नास्तिक होते हैं या निराकारवादी होते हैं वो ये प्रश्न करते हैं कि arjun तो भगवान का मित्र था, तो मित्र के लिए prabhupada जी अपने तात्पर्य में लिखते हैं कि कोई ये भी सोच सकता है कि चाटुकारिता करने के लिए arjun ने ये शायद कहा, तो उसका दूसरे श्लोक में, तेरहवां श्लोक में ये प्रमाण भी देते हैं कि मैं ही नहीं, नारद, असित, देवल तथा व्यास जैसे ऋषि आपके इस सत्य की पुष्टि करते हैं और अब आप स्वयं भी मुझसे कह रहे हैं। तो यहाँ पे कोई चाटुकारिता नहीं है। चाटु ये आ, इसमें दो चीजें निकल के आ, एक चीज निकल के आता है कि भक्त जो है वो आ, स्वयं के अलावा प्रमाणिक स्रोतों का ज्यादा प्रमाण देता है और इससे भगवान प्रमाणित होते हैं कि यहाँ पे भी कह रहे हैं ना कि असुत, नारद, असित, देवल और व्यास ये प्रामाणिक गुरु थे, ये ऋषि थे, इन्होंने भी इस चीज की पुष्टि की है कि krishna ही भगवान है। तो arjun स्वयं का बात के पीछे वो प्रमाण भी दे रहा है कि मैं ही नहीं कह रहा हूं, ऋषिगण भी कह रहे हैं। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। सर्वमेतहं मन्ये यन्मा वदसि केशव न हि ते भगवत व्यक्तिम विदुर्दवा न दानवा। हे krishna, आपने मुझसे जो कुछ कहा उसमें पूर्णतया सत्य मानता हूं। हे प्रभु, ना तो देवतागण ना असुरगण ही आपके स्वरूप को समझ सकते हैं। हे परम पुरुष, हे सबके उद्गम, हे समस्त प्राणियों के स्वामी, हे देवों के देव, हे ब्रह्मांड के प्रभु, निसंदेह एकमात्र ही आप ही जीवन आप, आप अपने को आ, अपनी अंतरंगा शक्ति में जानने वाले हैं, है ना। तो यहाँ पे दोबारा गुरु परंपरा की पुष्टि हो रही है कि अगर भगवान को आ, कैसे समझना है? तो उनके भक्ति के द्वारा, यानी जो जैसे arjun कह रहे हैं यहाँ पे कि आपने जो कुछ कहा वही पूर्णतया सत्य मानता हूँ, यानी वो प्रमाण है। जो पहले हम एक उदाहरण दिया था कि भगवान को जानना है तो दो तरीके से, तीन तरीके से जान सकते हैं। भगवान स्वयं बताएं तो वो यहाँ पे भगवान उनको, उन्होंने arjun को स्वयं बता रहे हैं, तो उनको फिर वो इस चीज को मान रहे हैं। और ये बता रहे हैं आसुरी और नास्तिक प्रकृति प्रवृत्ति वाले लोग भगवान को नहीं समझ पाते। तो आसुरी नास, ना, नास्तिक का तो प्रश्न ही नहीं आता है, क्योंकि नास्तिक सातवें अध्याय में भी भगवान ने बोल दिया था कि नासु आसुरिम भावमाश्रिता, ये चार जो लोग हैं ये मेरा कभी शरण नहीं कर ग्रहण कर सकते। मूढ़ा कौन कौन वो चार लोग कौन है? मूढ़ा है, ठीक है, नराधम है, तीसरा है आ, माया प्रीत ज्ञान, जिसको माया ने जिन जिसके ज्ञान को मा, माया ने हर लिया है, जैसे वैज्ञानिक सिद्धांत, कई चिंता वैज्ञानिक हो गए, जो दार्शनिक हो गए, और फिर एक आसुर। तो आसुर का तो प्रश्न ही नहीं आता। लेकिन यहाँ पे एक और बोल रहे हैं कि देवता भी भगवान को नहीं समझते। तो ऐसा कई कथन आता भी है, आ, कई कथा भी है ब्रह्मा जी के बारे में आ, कि ब्रह्मा जी आ, जब आ, अपने बाल लीला में अपने ग्वाल बालों के साथ जब खेल रहे थे भगवान, तो ग्वाल बालों के साथ जब जूठन खा रहे थे तो ब्रह्मा जी ने फिर प्रश्न किया कि ये कैसे हो सकता, भगवान तो अचिंत हैं, वो तो सर्वशक्तिमान है, ये एक जूठा कैसे खा सकते हैं, है ना? तो जूठा कैसे खा सकते हैं? तो इसका कारण क्या था कि ब्रह्मा जी भी भगवान को नहीं समझ पाए थे, है ना? तो देवता भी कभी, क्योंकि वो ऐश्वर्य में, देवता का क्या है, ऐश्वर्य में भी इतना कभी कभी विभोर हो जाते हैं कि वो अनुभूति नहीं हो पाता है। अनुभूति कौन करता है? भगवान के भक्त करते हैं भगवान। सत्रहवें में कहते हैं, हे krishna, हे परम योगी, मैं किस तरह आपका निरंतर चिंतन करूं और आपको कैसे ज्ञान दूं? हे भगवान, आपका स्मरण किन किन रूपों में किया जाए? हे जनार्दन, आप पुनः विस्तार से अपने ऐश्वर्य तथा योग शक्ति का वर्णन करें। मैं आपके विषय में सुनकर कभी तृप्त नहीं होता हूं, क्योंकि जितना भक्त कभी तृप्त नहीं होता, क्योंकि जितना ही आपके विषय में सुनता हूं उतना ही आपके शब्द अमृत को चखना चाहता हूं। तो नैमिषारण्य के ऋषिगण कहते हैं, रस ज्ञानम स्वादुम स्वादुम पदे पदे, यानी जब सूत गोस्वामी उनको भागवतम सुना रहे थे तो वो कह रहे थे रस ज्ञानम स्वादु पदे स्वादु स्वाद पदे पदे, यानी आपका जो जितनी बार सुनता हूँ उतना बार रसपान करने का इच्छा करता है। तो भगवान की दिव्य लीला का रसवादन जो है वो कभी समाप्त ही नहीं होता, इसीलिए कह रहे हैं ये अमृत के समान है। और ये arjun एक और यहाँ पे कह रहे हैं ऐश्वर्य के बारे में। अब आपका जो दस सत्रह में कह रहे हैं आपका निरंतर चिंतन करूं, आपको कैसे जानूं। अब आपका मन में ये प्रश्न तो हो रहा होगा कि पिछले बार तो आपने बोला कि arjun बोल रहे हैं परम परम ब्रह्म परम धाम, तो भगवान arjun को तो भगवान krishna को तो भगवान वो मान लिए, फिर अभी ये प्रश्न क्यों कर रहे हैं कि आपको चिंतन कैसे करूं और आपको कैसे जानूं। तो ये arjun वो हमारा प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। एक अब जब पहले भी उदाहरण मैंने दिया था, जब एक रिपोर्टर कि किसी से प्रश्न करता है, कोई राजनेता से प्रश्न करता है, तो उस, उसके जो प्रश्न होते हैं वो स्वयं के लिए प्रश्न नहीं होते, वो प्रश्न वो पूरा जन जनता के लिए करता है। तो krishna यहाँ पे जो प्रश्न कर रहे हैं, क्योंकि ये भक्त है, अब भक्त की स्वयं के लिए नहीं सोचता है, वो पूरे जन पूरे जनता के लिए सोचता है, सामान्य जन के लिए सोचता है। क्योंकि भौतिकतावादी में लोग इतने आसक्त होते हैं कि krishna के अध्यात्म को नहीं समझ पाते हैं, इसलिए वो बोल रहे हैं कि आप ऐश्वर्य कैसे वो लोग जान पाएंगे। arjun बोल रहे हैं कैसे जान पाऊंगा मैं आ, इस भौतिक धरातल में आपको किस तरह से आपको जान पाऊंगा। तो यहाँ कुछ अस्सी के करीब भगवान अपनी विभूति बताते हैं, और ये विभूति का एक उदाहरण मैं देता हूँ, इसके बाद फिर आप इसको कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा। आप जैसे कोई उदाहरण के तौर पे आ, हम कहते हैं कि अपने आपके शहर में कई बड़े-बड़े बिल्डिंग आ रही होंगी, है ना। तो शहर में अगर कोई बड़ी बिल्डिंग बनती है तो हमारे मन में एक विचार आता है कि किसी को अगर हम हमें बताना है कि बिल्डिंग कितनी बड़ी है, कितनी लंबी बिल्डिंग बन रही है, तो हम बुर्ज खलीफा का उदाहरण दे सकते हैं, है ना, कि ये बुर्ज खलीफा के जितनी बन रही है या उससे आधी बन रही है या उसकी एक चौथाई बन रही है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आप बिल्डिंगों में सबसे सर्वश्रेष्ठ का उदाहरण दे करके आप कुछ चीज साबित करना चाहते हैं, तो यही उस बिल्डिंग की विभूति हुई। तो यहाँ भगवान जो विभूति कहने की बात कर रहे हैं, तो वो ये इन अस्सी विभूतियों के इसलिए कह रहे हैं कि ये एक उदाहरण मात्र है जिससे हम भगवान की, की दिव्यता को समझ पाए भौतिक धरातल पे। तो भगवान ने कहा, हाँ मैं तुम्हारी शान, मेरी शानदार शानदार अभिव्यक्तियों के बारे में बताऊंगा, लेकिन उनसे उनमें से केवल जो प्रमुख हैं, हे arjun, वे असीम हैं। प्रमुख बता रहे हैं क्योंकि भगवान के तो ऐश्वर्य असीम है, अनंत है। वो तो कोई वेदों में वे, वेद उनको कोई विधि नहीं है भगवान के पूरे ऐश्वर्य को वर्णन करने के लिए। तो यहाँ कह रहे हैं विष्णु में मैं आदित्य सब, आदित्यों में मैं विष्णु हूँ, आदित्य सारे ग्यारह आदित्य में मैं विष्णु हूँ, सितारों में मैं चांद चांद हूँ। अब सितारों में चांद क्यों बोल रहे हैं ऐसा, एक दो उदाहरण दूंगा फिर हम लोग आगे चलेंगे। सितारों में चांद क्यों ऐसा बोल रहे हो कि क्योंकि सितारों में चांद इसलिए कह रहे हैं कि अगर आप सितारे देखें, अगर चांद को आप हटा लें तो अंधेरा हो जाएगा, है ना। तो उन सितारों में सबसे जगमता जगमगाता कौन सा है? तो चांद है। उसी तरह वेदों में सामवेद, वेदों में सामवेद क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सामवेद में आ, सबसे आ, जो Mantra हैं, जो श्लोक हैं, उस सबसे आ, गायन के लिए सबसे आ, शुद्ध माने जाते हैं, इसलिए वो कह रहे हैं वेदों में सामवेद हूँ। देवताओं में मैं इंद्र हूँ, क्योंकि इंद्र देवताओं के राजा हैं, इसलिए देवताओं में मैं इंद्र हूँ। सेंसेस में मन हूँ, क्यों? क्योंकि मन सारे इंद्रियों को सारे इंद्रियों को नियंत्रित करता है, इसलिए सारे इंद्रियों में मैं मन हूँ। जीवित प्राणियों में जीवन शक्ति हूँ, रुद्र हूँ, ग्यारह रुद्रों में शिव जो है वो सबसे प्रमुख हैं, तो शिव हूँ। यक्ष और राक्षसों में कुबेर हूँ। पुजारी में बृहस्पति, यानी पुजारी में सर्वश्रेष्ठ बृहस्पति, जो बृहस्पति तो पुजारी में सबसे सर्वश्रेष्ठ है, ठीक है। जलाशय में सागर हूँ, यानी कि सागर, जलाशय, सागर ऐसा है जिसमें जल जो है वो असीमित है। साधु में भृगु हूँ, ध्वनि में ओम हूँ, पवित्र नाम में त्याग हूँ, अचल चीजें हिमालय हूँ, पेड़ में मैं अश्वत्थ का वृक्ष हूँ, अश्वत्थ का वृक्ष का जो सर्वश्रेष्ठ और देवताओं के ऋषि नारद। नारद क्यों? क्योंकि नारद हमें भक्ति देते हैं, तो देवताओं के सब ऋषि हैं। सभी को अगर भक्ति का प्रधान अधिष्ठाता Guru कौन है? तो वो है नारद जी। चित्रार्थ हूँ जो गायिका है डेमीगॉड्स के, पुरुषों में सम्राट हूँ, हथियारों में व्रज हूँ, गायों में सुरभि। सुरभि क्यों? बाकी के जो गाय हैं वो तो आ, उनकी दूध देने की शक्ति वो की सीमाएं होती हैं, लेकिन सुरभि गाय हमेशा हर समय हर पल दूध देती है, वो आध्यात्मिक जगत की गाय।
सांपों में वसुकी हूँ, नागों में अनंत हूँ, जल्य देवता में वरुण हूँ, पूर्वजों में आर्य में हूँ, कानून के डिस्पर्सर यमराज हूँ, दैत्य दानव में प्रहलाद हूँ। क्यों प्रहलाद बता रहे हैं? प्रहलाद क्योंकि वो दानव पुत्र थे, इसके बावजूद भी भगवान के सबसे बड़े भक्त थे और उसके लिए ही भगवान स्वयं खंबे से भी निकल के आते हैं। जो हमने नरसिंह आरती करते हैं वहां पे कहते हैं ना, इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो यामी ततो नरसिंहा। तो इतने बड़े भक्त थे कि भगवान उनके जब पिता बोलते हैं उनको कि क्या तुम्हारे ये खंबे में भी भगवान है, तो बोलते हैं हाँ खंबे में भी भगवान है, और उसी खंबे से भगवान आते हैं। जानवरों में मैं सिंह हूँ, यानी इसका मतलब ये नहीं कि हम सिंह की पूजा कर, हम शेर के पास जाएं और शेर की पूजा करने लगे, ऐसा नहीं कह रहे हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि जानवरों में सबसे श्रेष्ठ जो होता है वो सिंह होता है, उनका स्वरूप ध्यान करके मुझे स्मरण करो। पक्षियों में गरुड़, शोधक में हवा हूँ, मछलियों में शार्क हूँ। तो शार्क की पूजा नहीं करनी है हमें जाकर के। शार्क, भगवान ये नहीं कह रहे हैं कि शार्क हूं मैं, भगवान ये कह रहे हैं कि मछलियों का जो सबसे सर्वश्रेष्ठ है वो जब से श्रेय श्रेष्ठकर है वो शार्क मैं हूं, उसका अनुभूति करो। गंगा हूं, बहती नदियों में गंगा हूं, रचना में अंत और मध्य शुरुआत हूं, विज्ञान आध्यात्मिक ज्ञान हूं, ठीक है। आ, महिलाओं में देखिए कई बार महिलाओं के बारे में कुछ कहा गया, लेकिन यहाँ पे भगवान बता रहे हैं महिलाओं को विशेष वर्णन करते हैं। प्रसिद्धि, भाग्य, छह चीजों का आ, वर्णन करते हैं, सात चीजों का: प्रसिद्धि, भाग्य, भाषण, स्मृति, बुद्धि, विश्वास और धैर्य। जो असीमित जो महिलाओं में पा जा, पाई जाती हैं वो मैं हूँ, है ना। कविता में गायत्री मंत्र मैं हूँ। महीने में आ, ये बसंत के बारे में है, शायद English में लिखा है बसंत, क्योंकि बसंत में क्यों ऐसा बोल रहे हैं कि गर्मी हमें जब बहुत गर्मी आता है तो हमें लगता है कि बारिश आ जाए, बारिश आता है तो हमें लगता है बारिश खत्म हो ठंड आ जाए, जब ठंड अधिक हो जाती है तो हमें लगता है कि ठंड अब चले जाए और फिर गर्मी आ जाए। ऐसा हमें हमेशा लगता है कि कोई भी जो मौसम है, ऋतु है, वो हमें हमें तकलीफ ना कभी ना कभी तकलीफ देती है। लेकिन बसंत एक ऐसी ऋतु है जब हम उसमें आनंद का अनुभव करते हैं, सारे फूल पत, फूल खिले हुए रहते हैं, हरियाली हर तरफ छाई रहती है, मौसम भी सुहावना रहता है। तो भगवान यहाँ कह रहे हैं कि मैं ऋतुओं में वसंत हूँ, है ना, बलवान में बल हूँ, वासुदेव हूँ, पांडवों में arjun हूँ, arjun सबसे श्रेष्ठ थे, साधु में व्यासदेव हूँ, विचारों में उसना हूँ, ठीक है। और तो ये कुछ भगवान ने इन अपने पीडीएफ में देख लीजिएगा, ये कुछ चित्र, ये जो विभूति हैं जो हमने अस्सी विभूतियों का अभी वर्णन करा, इन चित्रों के माध्यम से कोरिलेट करके इसको पढ़ने की कोशिश कीजिएगा।
यही नहीं हे arjun, मैं समस्त सृष्टि का जनक बीज हूं, ऐसा चर तथा अचर कोई भी प्राणी नहीं है जो मेरे बिना रह सके। तो कल तो बताया था ना भगवान ने परसों आठवें अध्याय में सुईते सचराचरम, जितने भी चर और अचर अचर हैं वो सब मेरे से ही उद्भूत होते हैं। तो जित और भगवान यही कह रहे हैं कि जितने भी जड़ और चेतन वस्तुएं मुझसे ही है। हे परंतप, मेरी देवी विभूतियों का अनंत अंत नहीं है। मैंने तुमसे जो कुछ कहा वह तो मेरी अनंत विभूतियों का, विभूतियों का संकेत मात्र है। तो ये जो अस्सी विभूतियां भगवान स्वयं कह रहे हैं, ये केवल संकेत मात्र है। मेरे तो ऐश्वर्य, मेरे तो विभूतियां अनंत हैं। बस आपको, हमें ये arjun को उन्होंने बताया ताकि arjun के माध्यम से हम समझ सकें कि हम इन विभूतियों को देखें, इन विभूतियों को अनुभव कर करके भगवान उस भगवान को देखने की हमें सामर्थ्य आ सके। यद्यद विभूति मतस्तम श्रीमद ज्योति तवेम वा तत्देवा गच्छत्वं मम तेजो असंभवम। तुम जान लो कि सारा ऐश्वर्य, सौंदर्य तथा तेजस्वी सृष्टियां मेरे तेज के एक स्फुलिंग मात्र से उद्भूत है। स्फुलिंग मात्र मतलब कि आप किसी भी अलौकिक तेज वस्तु का krishna को की विभूति समझना चाहिए, मतलब चिंगारी, कोई भी चिंगारी आ, आ, को यहाँ पे स्फुलिंग बता रहे हैं, उस स्फुलिंग समझना चाहिए। स्फुलिंग मात्र है, सिर्फ एक चिंगारी है। ये जितने भी भगवान बताए हैं विभूति, वो सिर्फ एक चिंगारी है। अथवा बहुन बहुनैतेन किम ज्ञातेन तब arjun विष्टभ्याहितं कृत्सन मेकाशने स्थितो जगतः। किंतु हे arjun, इस सारे विशद ज्ञान की आवश्यकता क्या है? अब क्यों बता रहे हैं भगवान, arjun बता रहे हैं इसकी ज्ञान की आवश्यकता क्या है? मैं तो आप अपने एक अंश मात्र से संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त होकर इसको धारण करता हूं। तो भगवान तो परमात्मा स्वरूप में हर एक कण में है, इसलिए सारे वस्तुओं का जो अस्तित्व है वो इसीलिए है क्योंकि भगवान उसमें प्रविष्ट होकर के उनका पालन करते हैं। तो भगवान इस श्लोक के माध्यम से ये कह रहे हैं कि arjun, अब तुम, तुमने तो विभूतियां ठीक तुमने पूछा, मैंने बता दिया, लेकिन इसको जानने की आवश्यकता क्या है? मैं तो हर चेतन छोटे से छोटे कण में परमात्मा चार भुजे रूप में परमात्मा के रूप में विद्यमान हूं और उसका जो पालन कर रहा हूं वो भी मैं ही हूं प्रविष्ट करके।
अब इस अंत में आ, हाँ, हमारा ये अंत हो रहा है अध्याय का। तो यहाँ स्वामी prabhupada जी के कुछ शब्द है। भगवान अपने अंश के विस्तार से परमात्मा रूप में सर्वव्यापी हैं, जो हर विद्यमान वस्तु में प्रवेश करता है। तो अंतिम श्लोक में हमने पढ़ा कि भगवान जो है वो हर वस्तु में प्रवेश करते हैं। अतः शुद्ध भक्त पूर्ण भक्ति में krishna भावनामृत में अपने मनों को एकाग्र करते हैं। अतएव वे नित्य दिव्य पद में स्थित रहते हैं। इस अध्याय के श्लोक आठ से लेकर के ग्यारह तक krishna की भक्ति तथा पूजा का स्पष्ट संकेत है। वो जो आठ से ग्यारह है, आठ, नौ, दस और ग्यारह, ये चतुर्श्लोकी गीता मतलब सारे गीता का सार माना जाता है। ठीक है, इसका जरूर अध्ययन कीजिए, बार बार अध्ययन कीजिए। शुद्ध भक्ति की यही विधि है। इस अध्याय में इसकी भली भांति व्याख्या की गई है कि मनुष्य भगवान की संगति में किस प्रकार चरम भक्ति सिद्ध प्राप्त कर सकता है। तो ये चतुर्श्लोकी जो है, जिसमें भगवान, दोबारा मैं इसको रिपीट कर देता हूँ, चतुर्श्लोकी में भगवान पहला बता रहे हैं अहम सर्वस्व प्रभवो, जहां पे भगवान अपना स्वभाव बताते हैं कि भगवान कौन है, मैं सारे जीव का उद्गम हूँ। दूसरा में बता रहे हैं भक्तों के लक्षण क्या है, कथयन्तश्च माम नित्यम, मतलब बोधयंत परस्पर, यानी मच्चित्ता मदगत प्राणाम, मेरे चित्त में, मेरे में हर समय अपना चित्त लगाते हैं, मेरी बोधियंता मेरे बारे में अपना जीवन अर्पण करते हैं, मेरे बारे में हर हर समय चर्चा करते हैं, और तुष्यंती च रमंती च, मेरे बारे में हर समय चर्चा करके आनंद का अनुभव करते हैं। फिर बोलते हैं कि आप, मैं उनको बुद्धि ददामि बुद्धि योगंतम, उनको बुद्धि भी देता हूँ। ध्रुव महाराज का मैंने आपको उदाहरण दिया। और अंत में बोलते हैं उनकी अपने मैं उनका अज्ञान को हटाकर मैं ज्ञान का ज्ञान दीपेन भास भास्वता, ज्ञान का दीपक जलाता हूँ। तो ये चार चीज भगवान बताते हैं। एक छोटा सा और उदाहरण के साथ समापन करते हैं। एक छोटा सा ज्ञान दीपेन भास्वता, एक छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ आपको। एक बार चैतन्य महाप्रभु जब दक्षिण भारत गए थे, दक्षिण भारत गए तो उनको एक भक्त से मुलाकात हुआ। भक्त से तो भक्त गी, गीता का अध्ययन कर रहा था और गीता का जो गीता वो उल्टी उल्टे उल्टा पकड़ा हुआ था, तो उल्टा पकड़े हुआ था। तो महाप्रभु ने बोला कि आप ये क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं? तो वो भक्त बोलते हैं कि मेरे, मेरे Guru ने बोला है कि गीता को अध्ययन करिए। तो महाप्रभु ने बोला कि लेकिन आप तो ये गीता को उल, उल्टा प, उल्टी पकड़े हुए हैं, आप इसमें क्या आप पढ़ाई कर पा रहे हैं, और लेकिन आपकी आंखों में आंसू भी हैं, तो ऐसा क्यों? तो वो आ, बताते हैं कि प्रभु मैं तो पढ़ना पढ़ना तो नहीं जानता, परंतु इस बुक इस, इस ग्रंथ में मेरे भगवान जो हैं वो एक सारथी बने हुए हैं, एक आ, एक राजा के सारथी बने हुए हैं, ये देख के मेरे आंखों आंखों में आंसू है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि भगवान जो है वो ज्ञान का दीप, अगर कोई अज्ञानी भी है तो भगवान वहां महाप्रभु बोलते हैं कि तुम्हें गीता का अर्थ समझ में आ गया है ना। अगर आपको ये समझ में आ गया कि भगवान है तो आपका गीता का अर्थ समझ में आ गया। तो यही भगवान कहना चाह रहे हैं कि ज्ञान दीपेन भास्वता, कि भगवान जो है अज्ञानी कितना भी हो लेकिन भगवान स्वयं उनका अगर भक्त हो तो उनका दीप जो है वो भगवान जलाते हैं उनके हृदय में। इसके साथ ही आज का सेशन एंड करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद अंत तक बने बने रहने के लिए। Hare Krishna. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। Hare Krishna. किसी का कोई प्रश्न है तो कर सकते हैं।